हेलो फ्रेंड, मैं हैदर और आज मैं लेके आया हूँ green chutney की रेसिपी। बहुत लोगों का कमेंट आ रहा था कि शेफ green chutney की रेसिपी बनाए, तो आज मैं green chutney की रेसिपी लेके आया हूँ। आज मैं बताऊंगा होटल resturant के स्टाइल में आप अपने घर में green chutney कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखना है बिना स्किप किए। चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। green chutney बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है हरी धनिया, जिसको हमने सबसे पहले अच्छे से कट कर लेना है। हम आधा किलो धनिया ले रहे हैं, यानी 500 ग्राम हमने धनिया लिया है। अब इसको रफली कट कर लेंगे हम। सबसे पहले आपने धनिया को ऐसे कट कर लेना है जैसा कि हम कट कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। क्या क्या हमने चटनी में डालना है, हम सारा चीज़ है जो एक एक करके हम आपको कट करके दिखाएंगे। आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है बिल्कुल भी, नहीं तो आप अच्छे से green chutney नहीं बना पाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमने धनिया को कट कर लिया है, इसको हमने डाल लिया है स्कैनर में। अब इसी तरह हम पुदीना को भी अच्छे से कट कर लेंगे, यानी मिंट। हमने पुदीना को भी धनिया की तरह ही काट लेना है। आप देख सकते हैं हम कैसे काट रहे हैं, आपने ऐसे ही काट लेना है। तो आपने पुदीना को ज़्यादा नहीं डालना है, धनिया से आपने कम रखना है। अगर आप पुदीना ज़्यादा डालेंगे तो आप में चटनी में कड़वापन ज़्यादा रहेगा। तो आपने पुदीना फ्लेवर के हिसाब से ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। हम एक गड्डी पुदीना आधा किलो चटनी में डाल रहे हैं। तो अब हम अदरक को भी काट लेंगे। आपने अदरक को भी ऐसे ही बारीक कर लेना है जैसा कि हम कट कर रहे हैं अदरक। हमने अदरक लिया है करीबन 50 ग्राम अदरक है हमारी। अब इसको हमने कट कर लिया है अदरक को। अब अदरक को भी हम स्कैनर में डाल देंगे। साथ में हमने लिया है 15-16 पीस हरी मिर्ची Greenchilly, जिसकी हम डंडी तोड़ रहे हैं। आपने डंडी सबसे पहले निकाल देना है तोड़ के, उसके बाद आपने इसको भी उसी में डाल देना है। साथ में हम इसमें ऐड कर रहे हैं करीबन 100 ग्राम लहसुन। तो आपने लहसुन को पहले छिलका निकाल लेना, छिलका निकालने के बाद ऐड कर देना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे 2 पीस प्याज। प्याज को हम काट लेंगे, काट के हम प्याज को डालेंगे। प्याज व्याज डालने से आपकी चटनी में कड़वापन बिल्कुल भी नहीं आने वाला है। आप एक बार हमारी तरह बना के green chutney ज़रूर देखें। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर, आपने टमाटर भी डालना है। ये सब चीज़ जो हम डाल रहे हैं इससे फ्लेवर बढ़िया आता है। साथ में आपका जो कड़वापन रहेगा चटनी में वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। आपकी चटनी में कड़वापन रहेगा ही ना अगर आप मेरी तरह से चटनी बनाएंगे, और बहुत ही बढ़िया चटनी बनेगी। आप बिना कलर के भी green chutney एकदम बढ़िया कलरफुल बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने सारा प्याज टमाटर अच्छे से काट के सारा चीज़ मिला लिया है अच्छे से। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं रोस्टेड चना। आपने रोस्टेड चना अगर आपके पास नहीं है तो आप दाल इसमें या मूंगफली का दाना हुआ, काजू हुआ, जो भी है आप इसमें डाल सकते हैं। अब आपने इसको अच्छे से वॉश करना है, यानी आपने इसको बढ़िया से धुल लेना, क्योंकि धनिया पुदीना में मिट्टी होती है। अगर आपकी साफ़ है तो आप एक पानी से धुलें। हम इसको 5-6 पानी से अच्छे से धुल लिया था। धुलने के बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं करीबन आधा किलो दही। आप इसमें 250 ग्राम भी दही डाल के बना सकते हैं। तो हम होटल resturant के हिसाब से बना रहे हैं तो हमारे पास अवेलेबल होता है हर चीज़। तो हमने दही आधा किलो इसमें डाला है, आधा किलो हरी धनिया की चटनी में। अब इसको हम मिक्सर में डाल रहे हैं। आप देख सकते हैं आपने ऐसे ही मिक्सर में डाल के थोड़ा सा आपने पानी डालना है इसमें, पानी डाल के आपने इसको अच्छे से पीस लेना है। तो हम आपको अब दिखाएंगे मिक्सर में पीस के। तो हम मिक्सर में हमने चालू कर दिया है। हम एक बार आपको पीस के दिखा देंगे सारी चटनी, क्योंकि हम सारा चटनी एक साथ पीसेंगे तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं हमने कैसे चटनी पीसना है, अभी आपको हम डाल के दिखाएंगे। तो हमारी चटनी पीस गई है। चटनी में कितना बढ़िया कलर आया है आप देख सकते हैं। आप जितना भी गाढ़ा चटनी बनाना चाहते हैं अपने हिसाब से बना लें। अब हमने एक टेबल स्पून इसमें चाट मसाला डाला है भर के, साथ में हम एक टेबल स्पून भर के Blacksolt यानी काला नमक ऐड किया है। साथ में अब इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबल स्पून भर के ज़ीरा पाउडर। आपने ज़ीरा पाउडर ज़रूर डालना है। वन टी फोर स्पून इसमें हम ऐड कर रहे हैं भुना जीरा, आपने भुना जीरा भी डालना है। और एक टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं Whitesolt यानी सफ़ेद नमक। तो आपने नमक डाल के अच्छे से आपने इसको मिला लेना है। तो आप देख सकते हैं हमारी चटनी के कलर कितना बढ़िया है, कितनी बेहतरीन और कितना खूबसूरत है। तो आपने ऐसे ही चटनी बनाना है मिंट सॉस। अगर मिंट सॉस बना रहे हैं तो थोड़ा सा पुदीना आप ज़्यादा रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं, कोई वो नहीं है, बट ये पुदीना डालने से आपकी चटनी में कड़वाहटपन ज़्यादा आता है। तो आप देख सकते हैं हमारी चटनी कितनी गाढ़ी और कितनी बढ़िया बनी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं।